कोई पन चौरस अथ्वा लम्चौरस आकार नी परीमिती शोध्वा माटे आपनने ख्याल छे के आपने तेनी बधीच बाजुओनू माप लईये छिए पन विचारो के कोई वर्तुलाकार पदार्थ होई तो तेन्यों आपने परीमिती अथ्वा तो तेनी कोर छे तेने आपने के वी रिते माप शोँ अहीं एक 500 रूप्यानी नौट आपेली छे तेने आपने माप पट्टी नी मदथी मापी शक्षू परन्तु अहीं एक सिक्को आपेलो छे तेने आपने माप पट्टी नी मदथी मापी शक्षू नहीं तो आ सिक्का नी परीमिती अथ्वा तो कोर मापवा माटे आपने शू करी शू तो आ सिक्का नी कोर मापवा माटे आपने आपने आ सिक्का पर अहीं एक निशान करी दई आ निशान ने माप पट्टी पर 0 पासे गोठविए हवे आ सिक्काने आपने फेरवता जाईए और माप पट्टी पर आगल तरफ तेमने फेरविए तो फरीवखत जारे आ सिक्को फरी ने एज बिंदू फरीवखत माप पट्टी पासे आवे तेने आपने नोंधी दईए तो अही आपने आ सिक्कानी कोर नू माप लिधेलू छे तो आ मापने वर्तुलनों परी कहवामा आवे छे तो अही आपने वर्तुलाकार प्रदेश्नी कीनारी आ कीनारी ने आपने मापी आ कीनारी ने आ वर्तुलनों परी कहवामावे छे अहीं एक ढाल पर एक चक्र मुकेलू छे आ चक्र ने आपणे नीचे गबड आविए ते पहला तेना पर एक रेखा बनावीने ते नीचान नोंधी लिए अवे जारे आ चक्र छे ते नीचे तरफ गबड शे त्यारे तेने आपणे नोंधी लिए के फरीवखत ए नीचान कई जिगे आवे छे तो संपून एक आटो फरी ने जे जग्या पर चक्र आवे छे तेने आपणे नोंधी लिए तो आँ चक्र ये जेटलों अंतर काई पुछे एक चक्र पूर्ण करवा अमाटे आज अंतरने तेनों परीग केहवामा आवे छे वर्तुल ना परीग मा आपणे त्रीज्या व्यास अने परीग ना केटला गुणोत्तर विशे जोईए अहीं एक वर्तुल आपने लिधू होई के जेनी त्रीज्या 3.5 सेंटीमीटर होई व्यास 7 सेंटीमीटर होई अने तेनों परीग 22 सेंटीमीटर होई तो परीग अने व्यास नों गुणोत्तर 22 सेंटीमीटर होई आपने ख्याल छे के व्यास ए त्रीज्या करता बमण होई छे माटे 7 सेंटीमीटर 30 धरावता व्यास नों माप 24 सेंटीमीटर थशे अने तेना परीग नों माप 45 सेंटीमीटर थशे आम परीग अने व्यास नों गुणोत लई ये तो थशे 45 ना छेद माद 4 बराबर 3.4 अने एक वर्तुल नी वाद करिये अहीं 30.5 सेंटीमीटर आपी छे व्यास 21 सेंटीमीटर आपेलो छे अने तेनों परीग 66 सेंटीमीटर आपेलो छे हवे परीग अने व्यास नों गुणोत तर जोई ये तो 66 ना छेद माद 2 बराबर 3.4 अन्या एक वर्तुल नी आपने वाद करिये के जैनीत रिज्या 21 सेंटीमीटर छे तेथी तेनों व्यास 42 सेंटीमीटर थशे परीग 132 सेंटीमीटर छे तो अहीं परीग अने व्यास नों गुणोत तर 122 ना छेद माद 42 थशे अहीं साधुरू पापता तेनों जवाब 3.4 अहीं आपने चार परीणाम मलेला छे आ चारे परीणाम अने कोष्टक पर्थी अनुमान करी शकाए के वर्तुलनों परीग अम्मेशा तेना व्यास ना 3 गणा करता वदू ओई छे अहीं उपर आपने जोयू के चार अलग अलग वर्तुलों लिधा तेमा आपने व्यास अने परीग नों गुणोत तर लिधो तो तेनों साधुरू पापता जवाब 3.4 जेटलों मले छे आ परीग अने व्यास नों गुणोत तर 22 ना छेदमा साथ अथवा 3.4 के जे अचल छे आ अचल परीणा मलू छे तेने आपने पाई वडे दर्शाविये छे आम पाई बराबर सी ना छेदमा डी ज्यां सी एटले परीग अने डी एटले तेनों व्यास छे आपने अगाउ जोयू तेम पाई बराबर सी ना छेदमा डी अहीं सी एटले परीग अने डी एटले व्यास छे तेथी आपने वुकई शक्ये के वर्तुलनों परीग सी बराबर पाई गुणिया डी आपने जानिये छिये के D एटले के व्यास बराबर 2 गुणिया 3 जिया तेथी आपने उखई शक्ये के C बराबर 5 गुणिया 2 गुणिया R आम वर्तुलनों परिक बराबर 2 पाई R थशे